केला तो हम सभी खाते हैं और हम सभी जानते हैं कि केला सेहत के लिए और तवचा के लिए भी काफी फायदेमंद है लेकिन क्या आप जानते हैं कि केले के छिलके भी केले के जितने ही फायदेमंद है जी हाँ केले के छिलके तो केलो के छिलकों को फैकने के बजाए उनका भर पूर उपयोग किया जा सकता है यह आपके बालो और तुचा के लिए बहुत ही जादा फायदे मंद है इन्हें पोशन देता है तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि कैसे केले के छिलकों का आप सही तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं केला तो पोशन से भरा ही हुआ है लेकिन इसके साथ ही केले के छिलके का उपयोग भी बालो और स्किन के लिए काफी फायदिमंद है बालो और स्किन दोनों को पोशन देता है केले के चिलकों में anti-inflammatory properties होती हैं और साथ ही vitamin C से भरपूर होता है जो sun damage और acne से deal करने में मदद करता है बस केले का चिलका लें और affected area में rub करें at least 5-7 minute इसके अलावा आप केले के चिलके को mixi में piece कर उसमें एक चमच शहएद और एक चमच नीबू मिलाएं और इस paste को चेहरे पे लगा ले at least 10 minute के लिए to notice a difference केले के चिलकों में antioxidant properties होती हैं जिनकी मदद से ये आपके चेहरे से wrinkles घटाने में मदद करता है और साथ ही तवचा पे निखार भी लाता है रात में सोने से पहले अपना चेहरा दो के केले के चिलके को अपने चेहरे पे कुछ देर के लिए रब करें आखों के नीचे काले घेरे बेहदी common हैं कई दफ़ा स्ट्रेस या नींद अच्छे से ना आने पर dark circles हो जाते हैं ऐसे में केले के चिलके बेहदी फायदेमंद हैं बस केले के चिलकों को आखों के नीचे लगा के छोड़ दे कुछ समय के लिए इसका cooling effect आपकी ठकान दूर करने में भी मदद करेगा केले के चिलके केवल तवचा के लिए ही नहीं बलकि बालों के लिए भी बहुत ही जादा फायदेमंद हैं ये बालों को नमी देता है और साथ ही टांट्रूफ को कम करने में मदद करता है केले के चिलके के अंदर के हिस्से को नारियल के दूथ में मिलाएं और इसमें हलका सा नारियल का तेल और गुलाब जल मिला दें इस पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लें और थोड़ा दही मिला दें इसमें पेस्ट को अच्छे से मिक्स करने के बाद बालों की जड़ों में लगाके मसाज करें और थोड़ी देर के लिए छोड़ दे फॉर बेस्ट रिजाल्ट्स झाल्ट्स